हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में byaj nikalna सिखाएंगे और इस video को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस video को अगर आप लोग पूरा देख लेते हैं तो आप लोग किसी भी तरह के प्रश्न को बिल्कुल आसानी से हल करना सीख जाएंगे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। यहाँ ब्याज निकालने के लिए एक प्रश्न ले लिए हैं, ठीक। वो क्या है, मोहन ने एक लाख रुपए राकेश को तीन परसेंट पर दिया तो राकेश दस महीने में कितना रुपए लौटाएगा। यानी मोहन ने राकेश को कितना रुपए दिया, एक लाख रुपया दिया, वो भी तीन परसेंट पे। तो राकेश जब उसको दस महीने बाद पैसा लौटाएगा तो वो कितना पैसा लौटाएगा, मूलधन और ब्याज मिलाकर, वही इस क्वेश्चन में निकालना है। तो इस टाइप के ब्याज जो होता है महीना में निकलता है। जैसे बैंक वाला ब्याज क्या होता है, वो वार्षिक होता है, यानी वर्ष में निकलता है। लेकिन इस टाइप के जो भी ब्याज होता है वो महीना में निकलता है, ठीक। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इस क्वेश्चन के हम लोग बिना फॉर्मूला के सॉल्व करेंगे, वह भी सेकेंडों में निकालना सीखेंगे। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ क्या है, पहले देखेंगे कि मोहन एक लाख रुपए राकेश को दिया है तीन परसेंट पे, ठीक। तो पहले हम लोग निकालेंगे कि एक लाख रुपए का तीन परसेंट कितना होगा। तो चलिए पहले एक लाख का तीन परसेंट निकालते हैं, ठीक। तो यहाँ लिखेंगे एक लाख का तीन परसेंट, यानी एक लाख का जब तीन परसेंट निकालेंगे तो यहाँ से परसेंटेज का साइन हटाकर क्या करेंगे, सौ से डिवाइड कर देंगे, ठीक। तो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो गया, ठीक। क्या बचा, एक हज़ार गुना तीन। जब एक हज़ार में तीन से गुना होगा तो कितना हो जाएगा, तीन हज़ार हो जाएगा, ठीक। यानी एक लाख रुपए का तीन परसेंट कितना आ गया, तीन हज़ार रुपए आ गया। तीन हजार रुपये आया, यानी ये एक महीने का ब्याज हुआ, ठीक। तो अब क्वेश्चन में देखते हैं कि कितना महीना है। तो यहाँ क्या दिए हुआ है, दस महीना में कितना पैसा लौटाएगा। तो चलिए अब दस महीने का निकालते हैं। तो जब एक महीने का ब्याज हो गया तीन हजार रुपये, तो क्या करेंगे, दस महीने का निकालना है। तो दस महीना का कितना हो जाएगा, तीन हजार गुना दस, यानी तीन हजार में दस से गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, दस महीने का ब्याज निकल जाएगा। तो चलिए अब गुना कर लेते हैं। तीन हजार में जब दस से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस हजार हो जाएगा। यानी दस महीने का ब्याज कितना आ गया, तीस हजार रुपये आ गया। अब क्वेश्चन में क्या था कि दस महीने बाद कितना रुपए लौटाएगा, तो ब्याज तो निकल कर आ गया कि तीस हजार रुपए, लेकिन इसमें मूलधन को जोड़ देंगे तो मूलधन और ब्याज मिलकर जितना आएगा उतना पैसा राकेश लौटाएगा। तो चलिए अब निकाल लेते हैं। तो निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ मूलधन और ब्याज को क्या करना होगा, जोड़ना होगा। ठीक, तो मूलधन कितना था, मूलधन एक लाख रुपए था, तो यहाँ मूलधन एक लाख रुपए लिख लेंगे। उसके बाद जोड़ना क्या है, ब्याज को जोड़ना है जो दस महीने में निकल कर आया है। तो दस महीने में कितना निकल कर आया है, तीस हजार रुपए। तो इसमें क्या करेंगे, तीस हजार रुपए को ऐड कर देंगे। तो जोड़ने के बाद जितना पैसा आएगा उतना पैसा राकेश को लौटाना होगा। ठीक, तो चलिए अब इसको जोड़ लेते हैं। तो यहाँ एक लाख है प्लस तीस हजार है, तो एक लाख और तीस हजार को जब जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, एक लाख तीस हजार रुपए। यानी राकेश मोहन को कितना पैसा लौटाएगा दस महीने बाद, एक लाख तीस हजार रुपए राकेश मोहन को लौटाएगा। तो यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी बिना फार्मूला के बिल्कुल आसानी से और सेकेंडों में इसी तरह से ब्याज निकाल सकते हैं। I hope कि इस video में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.